Hello students, welcome back to my YouTube channel Geography Guru. Today we are going to discuss about class 9th SST Social Science worksheet number 89. आज की इस वर्कशीट में हम पॉलिटिकल साइंस Civics का थर्ड चैप्टर इलेक्ट्रल पॉलिटिक्स को कंटिन्यू रखेंगे। इट मीन्स हम इस चैप्टर से रिलेटेड कुछ और क्वेश्चंस डिस्कस करने वाले हैं। हाँ, एक बात और, I love you, I love you all, you are like that of my family member. आप मेरे परिवार की तरह एक अलग सा अपनेपन सा वो रिश्ता है वो महसूस होता है जब भी मैं ये वीडियो बनाता हूँ, जब भी आपके कमेंट्स आते हैं। अच्छा लगता है जब आप अपनी खुशियाँ मेरे साथ शेयर करते हो, अच्छा लगता है जब आप अपनी प्रिपरेशन को मेरे साथ शेयर करते हो, अच्छा लगता है जब आप आकर के ये बताते हो कि आज हमारा Social Science का एग्ज़ाम था, आज हमारा इंग्लिश का एग्ज़ाम था जो बहुत अच्छा गया। अच्छा लगता है जब आप अपने मार्क्स मेरे साथ शेयर करते हो, अच्छा लगता है जब आप अपनी फीलिंग, अपने व्यूज़ वो मेरे साथ शेयर करते हो। तो आपकी जो ब्लेसिंग्स है वो ऐसे ही मेरे साथ बनाए रखना, और मैं भी चाहूँगा कि ऊपर वाला वाहे गुरु, अल्लाह, खुदा, ईश्वर, भगवान आपको बहुत सारी खुशियाँ दे। जितना आपने सोचा है उससे दुगनी खुशियाँ आपको मिले। दूसरी चीज़ मैं आपसे पूछना चाहूँगा, आपको बताना है कि क्या ये वर्कशीट और आनी चाहिए, पहली चीज़, और अगर आनी चाहिए, ये तो आपकी बात हुई, आपको क्या लगता है मंडे को वर्कशीट आएगी, आएगी या नहीं आएगी, तो थोड़ा सा मुझे ज़रूर बताना, क्योंकि थोड़ा सा अगर बताओगे ना तसल्ली सी मिलती है। वैसे अभी तो मैं ये नहीं कह सकता कि ये वर्कशीट आपकी लास्ट वर्कशीट है, क्योंकि पिछली बार हमने लास्ट सैटरडे को भी मन में लड्डू फोड़ लिया था। इस बार नहीं फोड़ेंगे, इस बार तो हम मंडे को जब नहीं आएगी तभी उस लड्डू को फोड़ करके हमें खाना है। तो चलिए हम वर्कशीट पर लौटते हैं। Let's begin. As it is visible on your screen, this is our worksheet number 89, subject SST Social Science, in which Political Science, Civics chapter number 3, Electoral Politics we are going to revise. Date 27th of Feb 2021. Total 10 question हमें दिए गए हैं, जैसे कि हमारी पिछली कुछ वर्कशीट से हमें मिलते आ रहे हैं। Let's begin with the first question. First जो हमारा क्वेश्चन है, fill in the blanks. The country is divided into different areas for the purpose of election. Elections के पर्पज से पूरी कंट्री को अलग-अलग एरियाज में डिवाइड किया जाता है। जैसे दिल्ली में इलेक्शन आपने देखे होंगे, तो यहाँ पर जो लोकसभा इलेक्शन होते हैं उसके पर्पज से पूरी दिल्ली को 7 एरियाज में डिवाइड किया जाता है। For the state assembly purpose के लिए 70 एरियाज में डिवाइड किया जाता है। And we elect one representative, हम एक रिप्रेजेंटेटिव को इलेक्ट करते हैं ना, तो उन एरियाज को क्या कहा जाता है? These areas are called, these areas are called electoral constituencies उनको कहा जाता है। क्या कहा जाता है? Electoral constituency. हालांकि ये शब्द आपको नया लग रहा होगा क्योंकि हम ऐसा बोलते नहीं है कॉमन लैंग्वेज में। कॉमन लैंग्वेज में बोलते हैं हम सीट, यहाँ से सीट, यहाँ की जो सीट है उसको टिकट मिली है, यहाँ की सीट से वो जीतता है, यहाँ की सीट से उसकी हार हुई है, तो इसको हम जनरली सीट बोलते हैं, लेकिन ऑफिशियल लैंग्वेज में इसको बोला जाएगा electoral constituency. Okay, now let's move to the second question. जो हमारा सेकंड क्वेश्चन दिया गया, In how many constituencies have the country been divided for Lok Sabha election? Lok Sabha elections के लिए हमारे देश को कितनी ऐसे इलेक्ट्रल कंस्टिट्यूएंसीज में डिवाइड किया जाता है? तो टोटल हमारा आंसर रहेगा 543 इलेक्ट्रल कंस्टिट्यूएंसीज में डिवाइड किया जाता है, यानी पूरी कंट्री से 543 मेंबर ऑफ पार्लियामेंट इलेक्ट किए जाते हैं। Now let's move to the third question. जो हमारा थर्ड क्वेश्चन दिया गया, व्हाट इज नॉमिनेशन फॉर्म? ये नॉमिनेशन फॉर्म क्या होता है, काफ़ी बार आपने सुना होगा। Every person who wants to contest election has to fill a form providing all the necessary information and this one is called nomination form. यानी किसी को भी इलेक्शन लड़ना है, आपको चुनाव लड़ना है, तो आपको पहले फॉर्म भरना पड़ेगा, कुछ तो बताना पड़ेगा ना मैं इंटरेस्टेड हूँ, ओके। और उसमें अपनी डिटेल भी देनी होगी, आपका नाम, फादर्स नेम, आपकी प्रॉपर्टीज़, आपके ऊपर अगर कोई केस पेंडिंग है एटसेट्रा। तो उस फॉर्म को हम नॉमिनेशन फॉर्म कहते हैं। Okay, so every person who want wants to contest election has to fill a form providing all the details and this one is called as nomination form, इसको कहा जाता है। Now let's move to the fourth question. जो हमारा फोर्थ क्वेश्चन रहेगा, in order to contest the Lok Sabha election a candidate must be at least dash years of age. अगर हमें लोकसभा चुनाव लड़ना है तो कम से कम कितनी एज होनी चाहिए, मिनिमम एज क्या है? तो this one is 25 years age. Okay, 25 years का होना चाहिए वो पर्सन। फिफ्थ क्वेश्चन है, काफी इजी है, the prescribed age for enrolment in the voter list is dash years, 18 years. यानी हमारे देश में वोट डालने के लिए कम से कम एज कितनी है? In India any citizen whose age is 18 years और more than 18 years can cast vote, वो वोट डाल सकता है। तो हमारे यहाँ पे मिनिमम एज कितनी है? 18 years to cast vote. Now let's move to the sixth question, जो हमारा सोर्स बेस्ड क्वेश्चन है। इसमें हमें एक पैराग्राफ दिया गया है जो हम रीड नहीं करने वाले हैं क्योंकि nothing is there to explain, explain करने के लिए कुछ नहीं है, आप रीड कर लेना, ओके, मेरी साइड से। What is a voter list, ये वोटर लिस्ट क्या होती है ये भी हमें बताना है। The list of all the persons who are eligible to vote is called voter list. यानी कि एक लिस्ट होती है जिसमें नाम होते हैं, किन के नाम होते हैं जो वोट डाल सकते हैं, जैसे आपकी कॉलोनी है, आपका जो एरिया है, आपका जो वार्ड है, वहाँ की एक लिस्ट बनी है कि इन पर्सन, ये पर्सन है, वोट डाल सकते हैं। तो उस लिस्ट को हम बोलते हैं voter list. Okay, so the list of all the person who are eligible to vote is called voter list. Now let's move to the second part of this question. Second part रहेगा हु कैन वोट, कौन वोट डाल सकता है, ओके, कौन डाल सकता है। In our country all Indian citizens who are 18 years of age और मोर कैन वोट। हमारे देश में वो सभी भारतीय, भारतीय होना चाहिए इंडियन सिटीजन, ऐसा नहीं कि कोई भी आके वोट डाल देगा। In India any person Whose age is 18 years or more can cast vote. हमारे यहाँ पे वोट डालने के लिए मेन कंडीशन होती है the person must be of 18 years or more than that and he must be Indian citizen. और एक और कंडीशन होती है जो कभी-कभी अप्लाई होती है, the person must not be bankrupt और द, uh, अनसाउंड माइंड, पागल या दिवालिया नहीं होना चाहिए, बाकी सभी वोट डाल सकते हैं। Okay, now let's move to the seventh question. जो सेवंथ हमें क्वेश्चन दिया गया, what is the difference between constituency and a reserved constituency. Constituency होती है और एक होती है रिजर्व्ड कंस्टिट्यूएंसी, ये क्या होती है हमें बताना है। ओके, सो कंस्टिट्यूएंसी का मतलब होता है for the purpose of the election the country और the state is divided into few areas, it is called a constituency. यानी इलेक्शन के लिए कंट्री को या फिर स्टेट को कुछ एरियाज में डिवाइड किया जाता है। जैसे हमने ऊपर बात की थी कि दिल्ली को सेवन लोकसभा कंस्टिट्यूएंसीज में डिवाइड किया जाता है। तो ये क्या है, ये कंस्टिट्यूएंसीज कहलाती है, जिसको हम लोकल लैंग्वेज में बोलते हैं सीट। ओके, सो कंस्टिट्यूएंसीज क्या है, for the purpose of election the country और the state is divided into few areas and it is called a constituency, इसको कहते हैं। क्लियर, हिंदी बोलते हैं निर्वाचन क्षेत्र, वैसे सीट से आप समझोगे, सीट कहते हैं इसे। अब ये रिजर्व्ड कंस्टिट्यूएंसी क्या होती है ये भी हमें बताना है। सम कंस्टिट्यूएंसीज जो हमने ऊपर डिवाइड की उनमें से कुछ some constituencies are reserved for SC और एसटी कैटेगरी, शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब की कैटेगरी के लिए रिजर्व्ड होती है। अब रिजर्व्ड क्या होती है? Reserved means only people belonging to these categories can contest election from these seats. यानी कि इस, इन कंस्टिट्यूएंसी से एससी और एसटी कैटेगरी के जो कैंडिडेट है वही इलेक्शन लड़ सकते हैं। ओके, इस प्रकार के कंस्टिट्यूएंसीज को हम बोलते हैं रिजर्व्ड कंस्टिट्यूएंसीज। क्या बोलते हैं इनको? Reserved constituencies. Now let's move to the eighth question. This one is very important one. According to you what quality should have a candidate who is contesting elections. एक जनरल क्वेश्चन है लेकिन पूछ लिया जाता है कई बार कि हमें बताना है कि कोई भी कैंडिडेट जो ल-, चुनाव लड़ रहा है उसमें कौन सी क्वालिटीज होनी चाहिए। ओके, तो पहला, candidate should have desire for social service. उसमें थोड़ा सा भाव होना चाहिए कि वह समाज की सेवा करना है, ये नहीं कि तिजोरी भरनी है। Okay, so the candidate should have desire for social service का थोड़ी सी फीलिंग होनी चाहिए। Second, the candidate should be educated और एक्सपीरियंस्ड। इसका मतलब ये नहीं कि अनएजुकेटेड है वो सही नहीं कर सकते, कर सकते हैं, लेकिन हमारी पूछिए ना तो मैं ये कह रहा हूँ कि the candidate should be educated और एक्सपीरियंस्ड होना चाहिए, थोड़ा सा तो एक्सपीरियंस हो उसे। Third, the candidate should be a positive ideological person, positive attitude होना चाहिए, ये नहीं कि यहाँ लीडर बन गया और लीडर बनने के बाद हमें आपस में लड़ाता रहे, ऐसा नहीं होना चाहिए। जो देश के बारे में सोचे, जो पॉजिटिव, अ, पॉजिटिविटी के साथ सोच पाए। ओके, तो जो कैंडिडेट है should have positive attitude. Fourth है, the candidate should have a dedication for the country. Country के लिए डेडिकेशन होना चाहिए, लॉयल्टी होनी चाहिए।
एक प्यार होना चाहिए, लगाव होना चाहिए। ओके, तो ये क्वालिटीज होनी चाहिए उस कैंडिडेट में। Now let's move to the ninth question, जो इस वर्कशीट का सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लेकिन क्वेश्चन में ही गड़बड़ है। क्वेश्चन जो दिया गया, what are the stages और steps of election campaign process. यहाँ पर क्वेश्चन में गड़बड़ क्या है कि इलेक्शन प्रोसेस होना चाहिए था, ये कैंपेन जो कैंपेन शब्द दिया गया, कैंपेन शब्द है, ये गड़बड़ है, ये नहीं होना चाहिए। ओके, क्योंकि इलेक्शन कैंपेन का मतलब होता है जो चुनाव प्रचार किया जाता है, तो उसके स्टेप्स नहीं होते, उसके स्टेजेस नहीं होते, उसमें तो वे होते हैं कैसे कर सकते हैं हम, आ, सोशल मीडिया पे ऐड दे सकते हैं, हम नुक्कड़ सभाएँ कर सकते हैं, तो ये वो वाली बात है। लेकिन यहाँ पर इन्होंने पूछा है किसकी प्रोसेस के स्टेप्स पूछे हैं, तो स्टेप्स किसके होते हैं, इलेक्शन प्रोसेस के होते हैं। तो हमें ये बताना है, तो यहाँ क्वेश्चन को हम करेक्ट कर सकते हैं। तो इसके जो इलेक्शन प्रोसेस होते हैं उसके जो स्टेप्स होते हैं, जैसा कि हमने बुक में भी पढ़ा है, पहला जो स्टेप होता है, पहली स्टेज होती है announcement of election. Election commission announces the election, election के शेड्यूल को अनाउंस करता है कि कब नॉमिनेशन फॉर्म भरे जाएंगे, कब वोटिंग होगी, कब रिजल्ट डिक्लेयर किया जाएंगे, एटसेट्रा। ओके, सो पहला जो स्टेप होता है announcement of elections. Second stage होता है filling of nomination form. Nomination form हमने ऊपर डिस्कस किया ना कि the candidates, the person who is interested to contest the election, जो चुनाव लड़ना चाहता है, हैज टू फिल अ फॉर्म, उसे एक फॉर्म भरना पड़ेगा। तो ये इसके लिए सेवन डेज आमतौर पर मिलते हैं। उसके बाद होता है verification of nomination forms. Nomination forms है उनको चेकिंग की जाती है, क्या वो इनकम्प्लीट है, क्या वो एलिजिबल है या नहीं है, और जो एलिजिबल नहीं होता, ये इनकम्प्लीट फॉर्म होता है, उसको कैंसिल कर दिया जाता है। ओके, उसके बाद फोर्थ जो स्टेज होता है, स्टेप होता है, वो होता है विड्रॉल ऑफ नॉमिनेशन। उसे नेक्स्ट डे अगर किसी का तन डोला मन डोला हो गया कि नहीं मुझे नहीं लड़ना, वो अपने नेम को विड्रॉ कर सकता है। उसके बाद शुरू होता है election campaign that continues for minimum 21 days के लिए कंटिन्यू रहता है। वैसे तो जिनको चुनाव लड़ना होता है वो सिक्स मंथ पहले ही लगे होते हैं, लेकिन वैसे ऑफिशियली ये 21 डेज का लगभग गैप होता है। ओके, इलेक्शन कैंपेन होता है, चुनाव प्रचार बड़े जोर शोर से होता है, हम सभी को पता है, दिल्ली वालों को एक बड़ा मज़ा सा आता है, है ना, कभी कभी इरिटेशन हो जाती है, अदरवाइज मज़ा सा आता है, हर तरफ वही वही छाए होते हैं। उसके बाद सिक्स जो स्टेज होती है वो होती है वोटिंग। एक डे फिक्स होता है जिस दिन वोटिंग होती है। हालांकि स्टेट अगर छोटा है तो उसमें एक ही दिन में होती है, अगर जैसे हमारा देश है काफ़ी बड़ा है तो यहाँ पर वोटिंग डेज होते हैं वो कई सारे होते हैं। उसके बाद सेवन्थ जो स्टेप होता है, स्टेज होती है, वो होती है declaration of the election result. आमतौर पे वोटिंग के आफ्टर टू और थ्री डेज इलेक्शंस रिजल्ट को डिक्लेयर किया जाते हैं। तो ये सेवन स्टेप्स होते हैं इलेक्शन प्रोसेस के, ओके, चरण होते हैं। Now let's move to the next question.
This one is the last question of this worksheet. मैं ये नहीं कहूँगा कि ये लास्ट क्वेश्चन आपकी Social Science Class 9th की वर्कशीट का लास्ट क्वेश्चन है, क्योंकि कुछ कह नहीं सकते भाई, इसलिए अभी हम ये नहीं कहेंगे कि लास्ट क्वेश्चन हो सकता है। ओके, तो थोड़ा थोड़ा आप खुश रह सकते हैं। How can you contribute in choosing a good candidate? अच्छा कैंडिडेट अगर हमें चुनना है तो हम कैसे करेंगे? हमें बताना है कि अच्छा नागरिक, मतलब अच्छा अगर हमें कैंडिडेट चुनना है इलेक्शन में तो हमें किन बातों को ध्यान में रखना है। ओके, ये बताना है। तो यहाँ पे पहला, we should not choose a candidate on the base of caste और रिलीजन। हमें कास्ट या रिलीजन नहीं देखना चाहिए भाई, हमें रिश्तेदारी थोड़ी करनी है। इलेक्शन में हमें कैंडिडेट चुनना है, हमें अपना रिप्रेजेंटेटिव चुनना है। अच्छा चुनेंगे, सच्चा चुनेंगे, ओके, तो उसमें कास्ट या फिर रिलीजन बीच में नहीं आना चाहिए। Second, we should choose the candidate on the base of his और हर मेरिट। उसके गुण देखने चाहिए, क्वालिटीज़ हम देखें, उसकी क्वालिफिकेशन देखें। क्वालिफिकेशन का मतलब एलिजिबिलिटी, यानी कि उसकी डिग्री क्या है, परसेंटेज कितने हैं, इसका कोई लेना देना नहीं। एलिजिबल होना चाहिए, योग्य होना चाहिए कि वो कुछ कर पाए। Okay, third, the candidate should be elected on the base of his और हर आइडियोलॉजी। उसकी विचारधारा क्या है, वो सोचता कैसे, वो भी हमें ध्यान में रखना चाहिए। We should choose the candidate on the base of his social service और लव फॉर कंट्री। हमें ये भी देखना चाहिए कि सोशल सर्विस की उसमें स-, अ, कितनी फीलिंग्स है, कितनी फीलिंग्स है जो कंट्री के लिए। ओके, तो ये भी हमें ध्यान में रखना चाहिए। So that's all in this worksheet. I hope आपको ठीक से समझ में आया होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी या फिर हमारी कोई भी वीडियो आपको अच्छी लगती है तो आप वीडियोस को लाइक, शेयर करना और अगर मन करे तो इस चैनल को भी शेयर किया जा सकता है। आज के लिए बस इतना ही। Thank you, bye bye, have a nice day.